गुरुदेव बृहस्पति का बढ़ गया पावर आठ राशि वालों पर लक्ष्मी और कुबेर देवता मेहरबान हैं। मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी Nav Gyan Jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। मित्रों, गुरुदेव बृहस्पति जो है वो युवा अवस्था में आ चुके हैं। ये शनि और राहु के मध्य में पाप कत्री योग में अवश्य हैं, लेकिन जब कोई ग्रह युवा अवस्था में पहुंच जाता है, 12 से 18 डिग्री के बीच हो जाता है, तो वह पूर्ण रूप से बलवान हो जाता है। दूसरी चीज आप यह भी ध्यान रखिएगा कि ये पाप कत्री योग में अवश्य हैं, लेकिन गुरु और शनि के मध्य में शुक्र देव भी विराजमान हो चुके हैं। ऐसे में आने वाला लगभग पैंतीस चालीस दिन का जो समय रहेगा वह आप लोगों के लिए गोल्डन पीरियड रहेगा। आठ राशि वालों पर बहुत ज़्यादा गुरुदेव और शुक्रदेव मेहरबान रहेंगे। दो गुरुओं की जब ताकत एक साथ हो जाएगी तो फिर पूछना ही क्या है। ऐसे में पहली महाभाग्यशाली राशि जो है वह राशि है वृषभ। वृषभ राशि में गुरुदेव और शुक्रदेव ये बैठे हैं ग्यारहवें भाव में। ये पाप कत्री योग में अवश्य हैं, लेकिन ये ध्यान रखिएगा अभी शनि इतना ज़्यादा पाप प्रभाव नहीं दे पाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी वो वृषभ राशि में बाल अवस्था में चल रहे हैं और बाल अवस्था में जब कोई ग्रह होता है तो बहुत ज़्यादा इफेक्ट अच्छा या बुरा नहीं डाल पाता। तो वृषभ राशि वाले वालों के लिए पैसे के और लक्ष्मी आने के प्रबल योग दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन ये ध्यान रखिएगा ऐसे में थोड़ा आपको चाहिए कि आप गुरुदेव के मंत्रों का जप करें और साथ ही साथ शुक्र देव को भी बलवान करें, तो आपके लिए स्थितियां और भी अच्छी होती चली जाएंगी। वैसे आपके ऊपर भी पैसे की बारिश होने वाली है। लक्ष्मी और कुबेर दोनों आप पर मेहरबान हैं, तो आप भाग्यशाली राशि में से एक हो। दूसरी भाग्यशाली राशि की बात करें तो दूसरी राशि जो महाभाग्यशाली है वह है मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों को कार्य क्षेत्र में विशेष ऊंचाइयां मिलने का समय शुरू हो गया है। इस समय आपको कार्य क्षेत्र में बुलंदी मिलेगी। हो सकता है आपका प्रमोशन वगैरह बढ़ जाए। इसके अलावा पैसा तो आएगा ही आएगा, सुख समृद्धि में भी आपके बढ़ोतरी होते दिखाई पड़ रही है। तीसरी भाग्यशाली राशि की यदि बात करें तो तीसरी महाभाग्यशाली राशि है वह है कर्क। कर्क राशि में गुरुदेव युवा अवस्था में, पावरफुल अवस्था में भाग्य भाव पे बैठे हुए हैं।
भाग्य भाव के कारक भी हैं और यहाँ पर बैठ करके एक तो एक ये भाग्य बढ़ाएंगे, व्यक्तित्व बढ़ाएंगे, विद्यार्थियों के लिए भी बड़ा अच्छा समय शुरू होगा। यहाँ पर आमदनी के मालिक होकर के शुक्र देव भी बैठने जा रहे हैं और दो ग्रह मिल करके धन लक्ष्मी भारी मात्रा में कर्क राशि वालों को देने वाले हैं। तो आप भी महाभाग्यशाली राशि में से एक हो। इसके बाद यदि अगली राशि की बात करें तो अगली राशि जिन पर लक्ष्मी देवता और कुबेर देवता मेहरबान हैं, वह राशि रहेगी कन्या। कन्या राशि के सप्तम भाव में गुरुदेव काफी बलवान अवस्था में हैं। आय भाव को ये देख रहे हैं और साथ ही साथ भाग्येश भी इनके साथ जुड़ने वाले हैं। अपने स्थान से एकादश होकर के केंद्र में बैठेंगे। इसका मतलब ये रहा कन्या राशि वाले भी महाभाग्यशाली रहने वाले हैं इस समय। तो आपके ऊपर भी माता लक्ष्मी और कुबेर दोनों मेहरबान हैं, आपको भारी मात्रा में उपलब्धियां मिलेंगी। इसके बाद अगली राशि की यदि बात करें तो अगली महाभाग्यशाली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि में भी ताबड़तोड़ पैसा आने का योग दिखाई पड़ रहा है। माता लक्ष्मी की अनन्य कृपा बनी हुई है। गुरुदेव पावरफुल अवस्था में है और साथ ही साथ शुक्र भी इनसे जुड़ेंगे। तो पाप कत्री योग में होने के बावजूद भी लगभग 35-40 दिन तक का जो समय रहेगा गजब का रहने वाला है। आमदनी आपकी भारी मात्रा में होती रहेगी, पैसा आएगा भी और पैसा आपके पास इस समय खूब बचेगा भी। इसके बाद अगली राशि यदि देखें तो अगली महाभाग्यशाली राशि है धनु। धनु राशि में चौथे भाव में गुरुदेव बलवान अवस्था में है। कार्य क्षेत्र को लेकर के बड़ी उपलब्धियां इस समय आपको मिलेंगी और आमदनी के मालिक भी इनके साथ जुड़ने जा रहे हैं। इसका मतलब ये रहा सुख समृद्धि बढ़ जाना, सुख सुविधाएं बढ़ जाना, नौकरी में पदोन्नति हो जाना, आमदनी बढ़ जाना, इस तरीके के रिजल्ट धनु को मिलने वाले हैं। तो यदि आपकी चंद्र राशि धनु है तो आप भी भैया महाभाग्यशाली राशि में से एक हो। इसके बाद अगली राशि की बात करें तो यदि आपकी चंद्र राशि मकर है तो मकर राशि में भी शानदार समय रहने वाला है। दो ग्रह मिल करके आपके भाग्य को और आमदनी को बढ़ाने वाले हैं, तो आप भी महालकी हो, लक्ष्मी कुबेर आप पर भी मेहरबान है। इसके बाद यदि अगली राशि देखें तो अगली राशि जो आ रही है वह आ रही है कुंभ।
कुंभ राशि में आमदनी के और धन भाव के डिपार्टमेंट के स्वामी गुरुदेव बृहस्पति धन भाव में ही युवा हो गए हैं, जवान अवस्था में पहुंच चुके हैं और साथ ही साथ शुक्रदेव भी इनसे जुड़ने वाले हैं। शुक्रदेव सुख सुविधाओं के मालिक हैं और साथ ही साथ भाग्य के मालिक हैं, यानी कि भाग्य का मालिक धन पे बैठने जा रहा है और आमदनी के मालिक ऑलरेडी धन भाव पे बैठे हैं। दो शुभ ग्रह मिल करके भाग्य और धन, साथ ही साथ सुख सुविधाएं, वाहन, मकान, गाड़ी, ये सब कुछ इकट्ठा जब बढ़ाने का प्रयत्न करेंगे तो जाहिर सी बात है आपके पास पैसा भी आएगा, सुख सुविधाएं भी आएंगी और जो आप चाहोगे इस समय सभी कुछ आपको मिल जाएगा। ऐसे ये प्रबल योग लगभग इस समय से अभी से दिखाई पड़ रहे हैं और आने वाले लगभग 40 दिन तक यह योग बने रहेंगे। इसके बाद अंतिम राशि की यदि बात करें तो अंतिम राशि स्वयं गुरुदेव की है, मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए भी बहुत शानदार समय शुरू हो गया है और यह समय आपको बुलंदियों तक ले जाएगा। अभी से लगा करके लगभग 40-45 दिन का जो समय रहेगा, एक तो एक भाग्य आपका जबरदस्त रहेगा और साथ ही साथ इस समय बुद्धि में आपके बड़ी सकारात्मकता रहेगी। और अगर आप व्यापार किसी भी प्रकार का कर रहे हो तो उसमें विशेष ऊंचाइयां मिलेंगी, साथ ही साथ वैवाहिक जीवन में सुख समृद्धि मिलेगी और इसके अलावा संतान से संबंधित कोई शुभ समाचार की प्राप्ति भी हो सकती है। तो यह थी कुछ प्रमुख राशियां। वीडियो को लाइक करिएगा। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए। नमस्कार।